आपने चोरी की घटनाओं के बारे में तो जरूर सुना होगा आसपास चोरी की घटनाओं को होते हुए भी देखा होगा कि कैसे चोर छोटी छोटी चीजों पर शातिराना अंदाज में हाथ साफ कर देते हैं आप भी सोच रहे होंगे कि आखिर हम आपको ये क्यों बता रहे हैं दरसल इस वक्त सोचल मीडिया पर एक वीडियो वाइरल हो रहा है जिसमें एक चोर कोई पैसे या जेवरात चोरी करते हुए नहीं दिख रहा बलकि नाली के उपर लगा लोहे का जाल चुरात कर भाग जाता है भाई पहले तो पैसे, पर्स, जीूल्डी को समाल कर रखना पड़ता था लेकिन अब तो नाली के उपर रखे जाल भी सुरक्षित नहीं है वहीं चोर का ये कारणामा CCTV कैमरे में क्याद हो गया जानकारी के मताबिक वाईरल वीडियो गाजियाबाद का है जहां एक भला चंगा दिखने वाला व्यक्ती स्कूटी से आता है और नाली के उपर पड़ा लोहे का जाल चुरा कर ले जाता है वीडियो में साफत और पर देखा जा सकता है कि कैसे शक्स अंधेरे का फायदा उठाते हुए स्कूटी पर लोहे के जाल को रखता है और मौके से फरार हो जाता है हाला कि अब चोर भी स्कूटी से चोरी करने आएंगे तो क्या ही कहा जाए लोगों को अब पैसे और पर्स के साथ घर के बाहर लगी नाली के जाल को भी बचा कर रखना पड़ेगा क्योंकि चोरों ने चोरी करने का अनोखा तरीका अपनाया है फिलहार चोर के इस कारणामे पर आपका क्या कहना है कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं सासी देश और दुनिया की बागी बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें इंडिया पपलिक खबर के यूट्यूब चानल को और बेल आइकन दबाएं ताकि चानल से जड़ी सारी लेटेस्ट अपडेट्स आप तक वक से पहुच पाएं